हाई स्टुडेंट आप सभी को स्वागत हैं आपके अपने चैनल एबीपियन एजुकेशन में और आज आप लोग को बताएंगे क्लाश टू के मैट्स है और यह अभ्यास चार और पांच दोनों इसमें सामिल होंगे जैसे यह सब देख रहे हैं बहुत ही असान असान जो है अभ्यास चार में है लेकिन इधर जो देख रहे हैं यह अभ्यास पांच का मैट्स है तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि वो जो प्रस ने दिया हुआ है यानि कि इनका योगफल निकाले तो दसमलों वाला योगफ क्या सवान होना चाहिए जैसे अगर इसको जोडतें अगर हैं 6.12 और इधर है 7.912 और 3.992 है अब देखिए तो ये दसमलों के बाद ये दोनों में 3-3 अंख है लेकिन इसमें क्या है दो ही अंख है इसलिए यहाँ पे जीरो चिप काएंगे और इसको सिंपल जोड की तरह जो हैं इसको जोड देंगे और दसमलों को ध्यान में रखना है कि सभी दम सोजी ही रहना चाहिए अब जोडेंगे 2-2-4-9-10 और 12 की दू हांसिल 1-9-9-18-19 और 1 कितना हो गया 20 की 0 हांसिल 2 हो गया और 7-3-10-6-16 और 2-18 हो गया और दसमलों है तो दसमलों और यही जो है क्या हो गया इस परसन का उत्तर हो गया लेकिन आपको इस टाइप के अगर कोश्चन कुछ देगा तो इसको ऐसे जोड़ना है 0.01 फिर 0.101 है फिर 1.01 है और फिर कितना है 1 है इसको 1.0 भी कह सकते हैं 1 को फिर क्या है 1.001 है ठीक है तो यहाँ पर ध्यान देना होगा सब में अंको के संख्या समान ना है दसमलों बाद इसलिए इसमें 0 है केवल 0 हम बैठा देंगे यहु में हम क्या करेंगे केवल 0 दे देंगे इसमें भी 0 दे देंगे ऐसा करने से सब ही क्या हो गिए समान हो गिए आप इसको जोड़ लव 1,1,2,3 हो गया और इस परकार यह वाला इस प्रश्न का उत्तर हो गया लेगिन इस टाइप के अगर देगा तो यह तो और ही आसान है इसमें किवल समान कर दिजे यहाँ 1 तो यहां जीरो यहाँ भी ठीक इसी परिगार से जोड़ना है अबकी पाँच्वाँ अभ्यास में अभ्यास 5 है लेकिन काता है इनका योगफल निकाल कर योगफल को मॉली की काई में बदले मॉली की काई मतला मीली सेंटी डेसी डेका हेक्टो कीलो ये सब जो होता है उसमें बदलना है तो इसके लिए जो है हम एक वीडियो बनाकर अप्लोड कर दिये हैं जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है आप वहाँ पे जाएं और उस वीडियो को देखें तब जो है काफी आपको यहां पे समझने में आसानी होगी क्योंकि इस टाइप के कोश्चन को हल करने के लिए विभिन मौली की कायों में बदलने के लिए उसमें काफी अच्छे से बताया गया है जैसे यहां पे देखिएगा यह सभी को जोड़ना है तो सबसे पहले जोड़ है तो आगे तो हम लिख देंगे ही कि 2.34 मीटर फिर क्या है 3.95 मीटर और फिर है 6.7 तो देखिए ध्यान देना चाहिए कि यह दसमलों के बाद अंकिस अंक्या समान होना चाहिए तो इस 7 के वल है तियां पे 0 लगा देंगे और मीटर सब को जोड़ेंगे 5 और 9 हो जाएगा दसमलों हांसील एक बचा है चो तिन नौ और नौ दूइगारा एक खासीलवा बारह हो गया इतना मीटर हो गया है आप देखिए ध्यान देना हो गया आप लोग को जब इतना मीटर ही 12.29 मीटर हो गया इसको अभी भी नहीं काईयों में बदलना है तो इसको तोड़ने के ल क्या आप लोगो को बताया गया होगा कि मिली सीट डी सीजी पैशा धी हां कम कम, ऐसा जो है, आप लोग को एक trick बताया गया होगा, आप इसमें देखिए, की क्या है, मिली पूर, मिली गराम, मिली है और सेंटी है, डेसी है, गराम है, यहां पर मीटर भी आता है, और लीटर भी आता है, जी डेका है, हिक्टो, किलो, और M4 माईरिया होता है माईरिया ग्राम जो की एक पुराना यूनिट है लेकिन आपके बुक्स में यह बला खचर्शा नहीं किया गया है ठीक है तो आप कर भी सकते हैं नहीं भी कर सकते हैं फिर जो है कीलो के से पूर है कीलो नहीं क्यूइंटल है और M4 मीटरिक तन है तो यहाँ देखिए अगर इधर से इधर की ओर जाएंगे तो एक पर उतना ही जिरो इधर से इधर की ओर जाएंगे तो एक बटा एक पर उतना ही जिरो होगा तो यहाँ पर मीटर है और मीटर यहाँ पर यहाँ है और इधर अगर जाएंगे तो 10 से गुना करेंगे तो इस 10 को हमको खतम करना है तो हम 10 से इसमें गुना कर देंगे तो इस DC मतलब DC में बदल जाएगा है ना और यहाँ पे अगर चलाएंगे CT में तो यहाँ दू अस्थान इधर चलाएं तो हम 100 से गुना करेंगे 100 से गुना करेंगे तो 100 कट जाएगा और सेंटी में बदल जाएगा तो यहां लिखेंगे 12 मीटर पलस 9 बटा 10 गुना 10 से 10 गुना करेंगे तो कुछी में डेसी में बदल जाएगा मीटर को 10 से गुना कर देंगे तो dc में बदल जाएगा तो यहां लिखेंगे dc meter पलस 9 बटा 100 और यह meter है तो 100 से अगर हम गुना करेंगे तो centimeter में बदलेगा तो इसलिए हम लिखेंगे यहां 100 centimeter सो centimeter अब देखिए तो 10 से 10 कड़िया 100 से 100 कड़िया अब क्या हुआ लास्ट में जो प्राप्थ हुआ यह देखिए 12 मीटर 12 मीटर कॉमा 9 डेसी मीटर यहां लिखेंगे 9 डेसी मीटर और फिर यहां पर देखिए 9 सेंटी मीटर तो लिखेंगे तथा यहां पर कॉमा देंगे इधर तथा लास्ट में देंगे 9 सेंटी मीटर और इ प्रस्न का उत्तर हो गिया चीक है यह क्या हो गिया उत्तर आप दियान दीजिएगा यहां प्वे थोड़ा सा इसको आगे तो पहले जोड़ना है इसको है ना तो इसको आप सिंपल जोड़ सकते हैं 5.653 की गरा की गरा मतलब किलो गराम और 6.07 देखिए इसको समान बनाना है यहां 0 देदेंगे तब लिखेंगे किलो गराम और यहां 5.0 है तो 5.0 इधर कुछ नहीं है तो 00 और यह हो गिया किलो गराम और इस परगार से फिर हम जोड़ेंगे सभी को एड करेंगे तो कितना हो जागा थ्री साथ पांच बारा की दूँ हां सी लेग छो एक साथ है फिर अच्छँ Fifth 11 और इगार और फांच ए इगार पांच हो गिया यहां पर 16 हो गिया और इक हसिल बाघ सथर हो गिया और दसलो है तो यहां पर दसलो golden-आग ठीक है इतना कीलोगराम हो गिया यह सर्ष ten पीशन कहाथा इनका यूग फो नीकाले। लेकिन योग फ़ रहें ले मतलब 17 kg पलस इस 7 को हम तोड़ के लिखेंगे तो 7 बटा 10 पहला अंख है 7 बटे 10 kg है ना और पलस 2 को हम लिख सकते हैं 2 बटा 100 kg 2 बटा 100 kg तीन को लिखेंगे 3 बटा 1000 kg क्योंकि तीसरा अंख है तो 3 को नीचे 0 दे देंगे अब समझेगा फिर यह फर्मूला काम देगा आपको मिली सीट डी सी जी पैसा दीहां कम ऐसा जो है अब लोग पढ़े होंगे अब देखिए तो यहाँ किलो ग्राम है तो किलो ग्राम यहाँ पे नहाँ है यहाँ पे किलो ग्राम है यह देखिए अगर ये kilogram में हम 10 से गुणा कर देंगे तो हेक्टों में बदल जाएगा अगर हम D से D से डेका में यदि बदलना चाहर रहे हैं तो 100 से गुणा हो जाएगा और G4 gram है हैना मतला 1000 से गुणा करेंगे तो gram में बदल जाएगा तो आप ऐसा करें यहां पे 10, 100, 1000 जो दिखाई दे रहा है सब को हम इस रुख में बदलेंगे यानि लिखेंगे 17 kg यहां दिखाई तो दे रहा है न पलस 7 बटे 10 हम 10 से गुना कर देंगे तक kg हो जाएगा फिर जो है पलस 2 बटा 100 आरी नीचे जो है 100 है तो 100 से ही गुना कर देंगे यहां पे 10 से गुना करेंगे तो देखिए 10 से गुना करेंगे तो हेक्टो में बदल जाएगा तो यहां पे लिखेंगे हेक्टो गराम फिर दू बटा सौ गुना सौ से अगर गुना करेंगे तो कोची में बदल जाएगा देका गराम यहाँ पे लिखेंगे देका गराम फिर जो है पलस तीन बटा एक हजार गुना एक हजार चीक है तो कोची में बदल जाएगा 1000 से बुना करेंगे तो गराम में बदल जाएगा यानि यहां लिखेंगे केवल कोची गराम लिखेंगे अब इसको थोड़ा सा जो है यहां पे समझेगा इधर यहां लिख दे रहें फिर नीचे आप लोगों को दिखाई नहीं देगा 10 से 10 कट गिया 100 से 100 कट गिया और 1000 से 1000 कट गिया तब देखिए तो वहां पे है क्या 17 किलो गराम तेहां लिखेंगे 17 किलो गराम और फिर क्या है 7 हेक्टो गराम तेहां कॉमा 7 हेक्टो गराम है ना कॉमा फिर क्या है दू डेका गराम यहां लिखेंगे दू डेका गराम फिर उसके बाद कॉमा तीन गराम यहां पर लिखेंगे तीन गराम और तथा में लिख देंगे यहां लाश्ट में जो है लिखेंगे तथा तीन गराम और यही बला इस प्रस्ण का क्या हो गिया उ और भी हम आगे देखते हैं अभी ठीक है जैसे इसको मिटा लते हैं एक बार और आप जो है बाकी जो से बचे परस ने रह जा रहा है उसको जो है आप बनाने की कोशिस करेगें खुद से उसके बाद यहां पर समझेगा शलिए यहां ध्यान देंगे सभी लोग अगर कोश्चन कुछ ऐसा आ जाए कोश्चन नम्मर यहां पर है आपका 6 0.179 लीटर किलो लीटर है किलो लीटर और पलास 0.001 किलो लीटर फिर है पलास 0.01 किलो लीटर किलो लीटर पलास एक लीटर एक किलो लीटर ही है को जोड कार इसको विभीन मौली की काईयों में बदलना है तो यहां पर समझेगा आगे लिखेंगे 0.179 किलो लीटर फिर है 0.001 किलो लीटर है सम में जो है दसमलो के बाद तीन आंखा था तीन ही आंख लिखेंगे इसमें है 0.01 लेकिन तीन आंख बनाना है तो एक जीरो देना होगा अपने मंग से ठीक है क्योंकि दसमलो के बाद जीरो देने से कोई चेंजिंग नहीं होगा एक किलो लीटर है तो एक दसमलो जीरो जीरो कयो लिख सकते हैं इतना किलो लीटर अब यहाँ पर द्यान दिजीए सब को जोड़ेंगे तो यहाँ किलो लीटर है तो यह तो किलो लीटर ही होगा है ना यहां पे 9 एक 10 की 0 हो जागा हासिल 1 7 8 9 हो जागा और 1 की 1 हो जागा और 1 की 1 हो जागा एतना हो गिया अब इसको बिभीन मौली की काई में बदलना है तो लिखेंगे 1 किलो लिटर पलस एक के लिखेंगे 1 बटा 10 किलो लिटर एक बटा 10 किलो लिटर पलस नव को लिखेंगे 90 किलो लिटर चाहे तो 9 बटा 10 किलो लिटर नव दस नहीं यहां पर 100 हो जागा चाहे तो लिखेंगे 90 बटा 90 बटा 100 किलो लिटर चीक है यहां पर दोनों आंख हम एक ही साथ लिख लिए तो 90 बटा 100 क्योंकि लाफ्ट में 0 है तो दोनों को 7 में लिख लेंगे एब ध्यान दीजिये आप लोग यहां पर मीली सीट किणीदाबगन कम-कम कम-कम यह कीलो है और यहां मीटर भी आता है लीटर भी आता है गराम के जगह पर देखिए लीटर को बदलना है अगर हेक्टोलीटर में दस से गुना करना होगा सौस गुना करेंगे तहीं डेका लीटर में बदल जाएगा है ना तो कि दूए को वहाँ पर है यह है तो इसलिए यहाँ पर दूखों को हम ध्यान देंगे क्या एक किलो लीटर एक किलो लीटर पलस एक बटा दस गुना दस गुना कर देंगे हेक्तो लीटर में बदल जाएगा पलस नबबे बटा सो और गुना हमके तस गुना करेंगे सो से और सो स गुना करेंगे तो यह बदल जाएगा कोची में डेका में बदल जागा, यानी कि डेका लीटर ठीक है, अब देखिए तो 10 से 10 कट गिया, 100 से 100 कट गिया वेह एक किलो लीटर वेह एक किलो लीटर पलस पलस नहीं, एक हेक्टो लीटर हेक्टो लीटर फीर क्या होrial 90 देसि लीटर तो यहां लिखेंगे नबे डेसी लिटर और यही बला इस परसन का क्या हो गिया? अंसर हो गिया, ठीक है? अब उसके बाद यदि हम देखें तो क्या होगा? यहां पर द्यान से समझने की कोशिश करेंगे? चलिए, यह तो कोश्चन देख लिए एक कोश्चन और लेते हैं ताकि आप लोग बिलकुल यह है, समझ जाए यहां पर ध्यान देंगे कोश्चन नमबर हम लेते हैं आपके बुक्स के सातवा नमबर कोश्चन सातवा नमबर कोश्चन है पंदरह दसमलो 185 टर्न इतना टर्न है पलस 22.01 टर्न पलस 28.559 टर्न इतना है, सब को जोड कर इसे मौली की काईया में बदलना है तो देखिए, यहां लिखेंगे 15.185 ठीक है, टर्न फिर यहां है 22.01 कुछ नहीं है तो 0, टर्न फिर इसको है 28.559 टर्न और सब को जोड दीजिए अब यहां पे ता 9, 5, 14 हासिल 1, 8, 9, 9, 5 फिर कतना हो गिया, 14 और एक पंदरह की पांच है ना, फिर हो गिया पांच है फांच है, एक छो, एक हासिल 7 हो गिया 8, 2, 10, 5, 15 2, 2, 4, 1, 5 और एक छो हो गिया इतना, अब इसको तोड़ना है 55 टर्न पलस 7 बटे 10 टर्न पलस 5 बटे 100 टर्न और पलस में 4 बटे 1000 टर्न ऐसा हम तोड़ देंगे आप इसको देखिए मिली सीट डी सीजी पैसा दीहां कम कम ऐसा कुछ ट्रीक बताया होंगे आप यहाँ पे देखिए एम फोर होता है मिट्रिक टन चाहे केवल इसको आप टन भी कह सकते है है ना तईस टन में अगर हम 10 गुना करेंगे तक केव फोर क्या किविंटल केविंटल यान किविंटल में बदल जाएगा और अगर हम 100 सुगुना करेंगे तक एम फोर मीरिया ग्राम माइरिया ग्राम भी इसको बोल जाता है माइरिया ग्राम ठीक है और हम 1000 सुगुना करेंगे तो ही कोचिम में बदल जाएगा, किलो ग्राम ठीक है? तब देखिये तो यहां पे पैंसाठ์ टन तो पैंसाठ टन ठीक है भाई पैंसाठ टन है और पलास साथ बटे दस गुना दस तो दस से गुना करेंगे तो कोचिम बदलेगा क्विंटल तो यहां पर लिखेंगे क्विंटल और पलस चार बटा सौ गुना सौ सौ सु गुना करेंगे तो माईरिया गराम में तो यहां पर लिख सकते हैं क्या माईरिया गराम चीख है अब फिर यहां पर 10000 गुना करेंगे तो किलो में बदलेगा पलस में यहां चार बटा 1000 गुना 1000 किलो ग्राम 1000 किलो ग्राम ऐसा हम लोग कहेंगे ठीक है अब यहां पर ध्यान देज़ेगा आप लोग 65 टन है तो यहां 65 टन और 10 10 कट गया 7 क्विंटल हो गया साथ क्विंटल और कॉमा इसो सो कट गया और चार माईरिया गराम माईरिया गराम हो जाएगा और तथा यह जिरो से जिरो पुरा कट गया और चार किलो गराम हो गया किलो गराम हो गिया अब इसको ऐसा भी आप लिख सकते हैं कि 65 टन साथ किविंटल और एक माईरिया गराम में 10 किलो गराम होता है तो यह 4 माईरिया गराम में 40 केजी हो जाएगा और 4 जोड के भी लिख सकते हैं कि 65 टन साथ किविंटल साथ किविन टल और 40 और 4 44 किलो गराम ऐसा क्यों हम लिख दिये आपके बुक में जो है इसी प्रगार का अंसर दिया होगा यहाँ पे माईरिया गराम का चर्चा नहीं किया हुआ होगा इसलिए इस रूप में इसका अंसर होगा ठीक है तो यहाँ पे इतना कोशन हम लोग देखे तो हम उमीद करते हैं कि आगे जो है कोशन आप लोग बना लेंगे तो आज के लिए इतना ही और फिर से हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद